हेलो फ्रेंड्स, वेरी वेलकम टू अवर चैनल प्रिति सिंगिंग शेफ आज हम आपके लिए बलकि सब के फेवरेट, सिर्फ हमारे फेवरेट नहीं, सभी के फेवरेट छोले बटूरे लेके आए हैं ये बहुत ही स्पेशल होली में सब को पसंदाने वाले और दही बड़े के साथ, तो चलिया आएए, इसके हम प्रिप्रेशन करते हैं यहाँ पे सबसे पहले मैंने छोले छे से साथ गंटे के लिए भीगोने के लिए रखे थे और अब ये अच्छे से फूल चुके हैं, अब हम इसमें एक चमच नमक डालेंगे और ये एक चमच और डाल रहे हैं नमक इसमें, और इसके बाद हम इसको छे से साथ विसल में चड़ा देते हैं, छे से साथ विसल लेंगे हम और इसको कुकर में चढ़ा देते हैं अब आईए इसके हम प्रिपरेशन करते हैं यहां पे मैंने 2 प्याज ली है लेसुन की 8-10 कलियां ली है 3 मैंने हरी मिर्च ली है और यहां पे 1 मीडियम साइस का टमाटर लिया है और यह गरम मसाले लिये हैं जिसमें मैंने दालचीनी और इलाइची बड़ी इलाइची छोटी इलाइची और जवित्री ये सब डाला है इसमें अब ये हम ये प्याज और टमाटर को पीस लेंगे यहां पे मैं एक साथ ही पीस रही हूँ इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है एक साथ पीस देने से और ये मैंने गरम मसाला भी डाल दिया है खड़ा गरम मसाला अब इसको हमको अच्छा स्मूध पीस लेना है ये देखिए और यहां पे मैंने सरसों का तेल यूज किया है फ्रेंग और अब मैं इसमें जीरे और राई डाल रही हूँ आदा आदा चमच और उसके बाद मैंने ये जो मसाला भी पीस के रखा है वो मसाला मैंने इसमें डाल दिया है अब हम इसको अच्छे से भून लेंगे इसको हम पिंक होने तक भूनेंगे आप देखेंगे कि यह ओईल छोड़ देता है यह अपने आप से और इसमें हमने बहुत कम ओईल का यूज किया है अब यह देखें यह ओईल छोड़ दिया है इसने अब हम इसमें हल्दी, एक चमच हल्दी, धनिया और गरम मसाला, अमचुर और लाल मिर्च यह सब डाल रहे हैं इसमें और हम इसको फिर अच्छे से मिक्स कर देंगे और यहाँ पर मैंने फ्रेंड्स दही भी डाला है दो चमच के करीब मैंने दही डाला है जिससे इसका टेस्ट बहुत इंप्रूव हो जाता है अब हम इसको अच्छे से छोले को इसमें मिक्स कर लेंगे खूब अच्छे से हम इसको चला लेंगे और हम इसमें नमक एट करेंगे और जो छोले में पानी हमने डाला था बॉयल होने के लिए वही वाला पानी हम इसमें डालेंगे तो friends हमारे छोले बनके बिल्कुल तयार है अब यहाँ पे मैं यह भटूरे का आपको बता रही हूँ यह थोड़ा सा different method है यहाँ पे मैंने मैदा लिया है एक कटोरी और मैंने यह नमक डाला है इसमें एक चमच के करीब और यह मैं पिसी हुई sugar डाल रही हूँ इसमें यह भी कर रही हूँ अब हम इसमें इसको हम अच्छे से mix कर लेंगे mix करने के बाद यह देखिए हमको बहुत अच्छे से mix कर लेना है mix करने के बाद अब हम इसमें oil add करेंगे हम इसमें बहुत ज़्यादा oil नहीं डालेंगे क्योंकि अभी हम इसमें milk और दही दोनों चीज़े डाल इसलिए हमको बहुत ज़्यादा इसमें आइल नहीं यूज़ करना है यह देखिए यहां पर मैंने यह दो चमच के करीब बड़ी चमच दही डाल दिया है और एक कप मैं मिल्क यूज़ कर रही हूं यहां पर अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका हम मुलायम सा आटा गूत लेंगे अब हम इसको आटे को अच्छे से मसल लेंगे और हम इसमें ओईल लगाके थोड़ा सा हाथ में ओईल लगाके इसको डखके रख देंगे अब हमने इसको आदे गंटे के लिए डखके रख दिया था अब देखिए यह कितना सॉफ्ट हो चुका है यह आ बटूरे एकदम आपको लाइट लगेंगे जब यह आप खाएंगे तो हैवी नहीं लगेंगे यह क्योंकि सिर्फ इसमें मैदा अकेला नहीं है इसमें और भी बहुत सारी चीज़े डाली है जिसकी वज़े से यह बहुत खाने में हलके लगते हैं अब यह देखे यह अच्छ जलना है यह देखे अब यह दोनों साइट से हमने तर लिया है मैं एक और आपको फ्राय करके बताती हूं इसको और यह बिल्कुल भी ओईल फ्री है बिल्कुल ओईल नहीं सोकता है यह जरास अभी और अब भी मैं दिखाऊंगे आपको और एकदम लाइट है यह खाने में तो आप यह दो की जगे तीन भी खा सकते हैं इतने अच्छे हलके अलगते हैं यह भटूरे तो फ्रेंड्स यह देखे यह भी बिल्कुल बन के रेडी है और आप फटा फट केचिन में जाईए और इसकी प्रिपरेशन करिए और बना के बताईए कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिये और मेरा चैनल अभी तक यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किय है तो प्लीज इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजे और दो नोट फर्गेट तू प्रेस बैल आइकन और इंजोए करिए फ्रेंड्स दही बड़े छोले भटूरे थैंक यू फ्रेंड्स थैंक यू फर वाचिंग मैं चैनल